हेलो एवरीवन, सो GATE का एग्ज़ाम अब आपका ओवर हो चुका है और आप सबको पता है GATE Wallah का प्लेटफॉर्म आपको हर चीज़ में सपोर्ट करता है। आपने अपनी आंसर की से जो ऑफिशियल आंसर की आई है उससे अपने मार्क्स चेक कर लिए होंगे और आपको रेंज पता चल गई होगी कि आपके किस रेंज में मार्क्स आ रहे हैं। अगर आपने GATE क्वालिफाई भी किया है तो आपको पता है कि आपके लिए कोई ना कोई ऑप्शन होगा। GATE क्वालिफिकेशन का मतलब ही यही होता है ऑप्शन होना कोई ना कोई, लेकिन उन ऑप्शंस के बारे में प्रॉपर तरीके से अवेयरनेस होना ये काफ़ी बड़ा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ होता है। लेकिन आपको वरी नहीं करना है क्योंकि उसके लिए मैं यहाँ पे खड़ा हूँ GATE Wallah के प्लेटफॉर्म पर। डेली मैं आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ ऐसे वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ जिसमें सारी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो गाइज़ आप में से कई बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनका थर्टी से फोर्टी के बीच में मार्क्स आ रहे हैं, जिनकी कई बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनका फोर्टी से फिफ्टी के बीच में मार्क्स आ रहे हैं, कई बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनका फिफ्टी से सिक्सटी के बीच में मार्क्स आ रहे हैं, सेवेंटी प्लस वाले भी होंगे और एट्टी प्लस वाले भी होंगे। बट अब उनके दिमाग में यही है कि सर मेरे इस मार्क्स में मुझे मिलेगा क्या, और ये क्वेश्चंस का जवाब ढूंढते ढूंढते वो अपना इतना टाइम वेस्ट करते हैं कि आने वाले टाइम पे ना वो इंटरव्यू की तैयारी कर पाते हैं अगर उनके बहुत अच्छा स्कोर है, और इस सवाल के जवाब ढूंढते ढूंढते कई बार वो बार की जो preparation होती है उसमें अपनी preparation को नहीं कर पाते, और भी जो छोटे मोटे जितने भी एग्जाम आते हैं जो GATE की preparation के दम पर निकाले जा सकते हैं उन सबसे डाइवर्ट हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। और इवन टाइम वेस्ट के अलावा मनी भी वेस्ट होता है। आप सबको पता है कि इंडिविजुअल आईआईटी में जाके अगर आप अप्लाई करते हो तो हर एक आईआईटी में आपको डिफरेंट फीस पे करनी पड़ती है डिफरेंट कोर्सेज के लिए। मान लो आईआईटी दिल्ली में आप अप्लाई कर रहे हो मैकेनिकल डिपार्टमेंट के अंदर और वहाँ पे चार अलग अलग कोर्सेज है, थर्मल प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग आप देख लो या इंडस्ट्रियल देख लो, तो जो भी कोर्सेज में आप जाओगे, ठीक है, प्रोडक्शन हो जाएगा तो मैन्युफैक्चरिंग उसी में है, तो जो भी कोर्सेज में अगर आप जाओगे उसके लिए सेपरेट फॉर्म फिल करना होता है और फिर उसमें सेपरेट फीस भी देनी होती है। और कई आईआईटीज अपना इंटरव्यू भी लेते हैं तो आपको उस लोकेशन पर जाना भी पड़ेगा अगर वो इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे। उसमें क्या होता है कि आपके ट्रेवल के एक्सपेंसेस, आपके बाकी सारे एक्सपेंसेस, बहुत सारी चीज़ें हो जाती है। और बच्चे क्या करते हैं कि सारे फॉर्म भर डालते हैं, उनको आइडिया भी नहीं रहता है कि उनके लिए क्या अच्छा फॉर्म हो सकता है, कौन सा बेस्ट ऑप्शन उनको मिल सकता है उस स्कोर से। तो मनी भी वेस्ट होती है, टाइम भी वेस्ट होता है और इस वजह से गाइस कई बच्चे परेशान रहते हैं। तो उसका सोल्यूशन आप लोगों के लिए मैं लेके आ रहा हूँ। हर एक बच्चे का अगर उसने GATE क्वालिफाई किया है उसके लिए क्या बेस्ट ऑप्शन हो सकता है वो मैं आपको हेल्प प्रोवाइड करूँगा वेरियस वीडियोज़ के हेल्प से। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको अप्रोक्सीमेटली रफ आइडिया देने वाला हूं कि किस पर्टिकुलर स्कोर पे आपको क्या ब्रांच मिल सकती है, क्या-क्या चीज़ें हो सकता है, क्या-क्या ऑप्शंस आपके पास हो सकते हैं। इसके बाद मैं आपके लिए बहुत सारे ऐसे वीडियोज़ लेके आने वाला हूं जिसमें मैं आपको हर एक इंडिविजुअल आईआईटी में अप्लाई कैसे करना है, हर एक इंडिविजुअल आईआईटी में कितना ब्रांच के लिए, कौन सी ब्रांच के लिए कौन सा स्कोर चाहिए, हर एक इंडिविजुअल आईआईटी में आपको क्या फ़ीस पे करनी पड़ेगी और उस आईआईटी में आपके लिए कितने ऑप्शन हो सकते हैं, सारी चीज़ों का डिस्कशन होगा। इसके अलावा आप एनआईटी में जाना चाहते हो उसके डिस्कशन होंगे, उसके अलावा PSU में आप जाना चाहते हो उसके स्कोर होंगे, सैलरी से लेके हर एक चीज़ डिस्कस होगी। और ये जो पर्टिकुलर पोस्ट GATE गाइडेंस ये तब तक चलेगी जब तक आप अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच जाते हो। अगर आप आईआईटी में जाओगे तो आईआईटी की मंजिल तक नहीं पहुँच जाते हो, अगर आप जाते हो PSU में तो PSU में आपकी जब तक फर्स्ट सैलरी नहीं आ जाएगी तब तक ये पोस्ट GATE गाइडेंस आपका चलता रहेगा। और मैं बता रहा हूँ गाइस, एक बार आप इसको फॉलो करके देखना, आपको कहीं पे भी भटकने की ज़रूरत नहीं है। जो वीडियोज़ आ रहे हैं उनको देख लोगे तो आपको पूरा का पूरा पोस्ट GATE गाइडेंस आपका हो जाएगा, सारे ऑप्शंस आपको पता लग जाएंगे। चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट मैं आपको बताऊं, कई सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने GATE क्वालिफाई किया होगा और आपको अवेयरनेस भी होगी कि आपके पास क्या-क्या ऑप्शन होते हैं। जैसे आप एमटेक कर सकते हैं, एमटेक के बारे में काफ़ी सारे बच्चों को पता होता है, पर एमएस के बारे में नहीं होता। एमएस क्या होता है उसकी भी मैं पोस्ट GATE गाइडेंस में लेके आऊँगा। एमएस आप कर सकते हो आईआईटी से, एनआईटी से और इवन स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज से, और इवन आप प्राइवेट कॉलेज से भी कर सकते हो। आपको स्टाइपेंड सब में मिलेगा। GATE क्वालिफाई मतलब आपको स्टाइपेंड मिलेगा अगर आपने हायर एजुकेशन में एडमिशन लिया है। इंडिया के कोई से भी ऐसा कॉलेज जो एआईसीटी अप्रूव्ड हो, चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे गवर्नमेंट हो, चाहे कोई सा भी कॉलेज हो। इसके बाद अगर आप यहाँ पे देखोगे गाइस, एमएस अगर आप फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ जैसे N T U, N S, N I U S में जाके करना चाहते हो, वो भी आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा ऑप्शन हो सकता है। उसके अलावा आपके पास PSUs के जॉब होते हैं, जैसे ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी, जो बहुत सारे PSUs हैं, आपको पता है 2023 में मेजर वैकेंसियाँ आई है PSU में, सारी PSU की वैकेंसी मैंने कवर करी है, कौन कौन सी आई है। आगे जैसे ही उनके नोटिफिकेशन आएंगे डिटेल वाले, मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊँगा। तो जो बच्चे PSU की तैयारी कर रहे हैं, PSU में जिनका स्कोर अच्छा आ गया, जिनको PSU में जाना है, उनके लिए भी ये पोस्ट GATE गाइडेंस रहेगी, ठीक है। इसके अलावा आपको जॉब मिलता है स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में असिस्टेंट इंजीनियर का, जैसे अगर आप देखोगे एमपी गवर्नमेंट हो गई, हरियाणा गवर्नमेंट हो गई, पंजाब गवर्नमेंट हो गई, इन सब गवर्नमेंट के अंदर क्या होता है कि ये स्टेट में भी वैकेंसी निकालते हैं और उसमें GATE score भी बोल देते हैं, तो ये सारे ऑप्शन भी आप लोगों के पास अवेलेबल होंगे। इसके अलावा अगर आप देखेंगे डीआरडीओ हो गया, इसरो हो गया, बार्क हो गया, इनमें भी आपके पास ऑप्शन होते हैं। आपको पता है इसरो जो है अभी जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया था उसमें उन्होंने बोला था कि 2021 और 22 के जो बच्चे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं और उनके पास ये ऑप्शन है। और डीआरडीओ जो है वो आपको पता है लास्ट ईयर भी लिया था, 500 के समथिंग वैकेंसी आई थी, GATE क्वालिफाई उन्होंने मांगा था, उसके बाद वो आपको रिटर्न क्लियर करना है, तो आप GATE क्वालिफाई जो है वो बच्चे इसमें सब एग्जाम दे सकते थे, तो ये भी ऑप्शन रहेगा। बार्क में आप सेपरेट एग्जाम भी लेंगे और बार्क का GATE score से भी बुलाएंगे, तो ये भी आपके पास ऑप्शन हो सकता है। इसके बाद डीआरडीओ, आईजीसीआर, आईपीआर ये ऐसे हैं जिनमें जूनियर फेलोशिप की वैकेंसी भी निकलती है, जिसमें ऑलमोस्ट आपको 35,000 के समथिंग स्टाइपेंड मिलता है, कहीं में और ज़्यादा भी हो सकता है, थोड़ा कम भी हो सकता है। इन सब के अंदर भी आपके पास बहुत अच्छे खासे ऑप्शंस रहते हैं। तो आप लोगों को इन ऑप्शंस के बारे में कब मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, GATE Wallah के चैनल पर मिलेंगे। और आप सब बच्चे मुझे एक यूनिक नाम से जानते हैं, कमेंट में आपको वो नाम भी दिख जाएगा, तो वो इन्फॉर्मेशन आपके लिए मैं लेके आऊँगा। इसीलिए मैं आप लोगों की हेल्प करने के लिए इस प्लेटफॉर्म पर खड़ा हूँ, ठीक है।
आगे बढ़े गाइस। अब कई बच्चे ऐसे होंगे गाइस कि मुझे थर्टी से फोर्टी मार्क्स आ रहे हैं sir, only sir GATE qualify हुआ है, थर्टी से फोर्टी मार्क्स आ रहे हैं, मुझे क्या करना चाहिए। अब इस केस में गाइज आप लोगों को मैं बता दूं, आपके पास जो ऑप्शन रहेंगे वो एम टेक कर सकते हो आप किसी भी स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज से। जैसे आपके स्टेट में कोई ना कोई गवर्नमेंट कॉलेजेस होंगे, उसमें आप अप्लाई करोगे तो आप सिलेक्ट हो जाओगे। उसके बाद आपको स्टाइपेंड वहाँ पे भी मिलेगा बारह हज़ार चार सौ का मंथली। हर जो आईआईटी में मिलता है स्टाइपेंड वो भी यहीं यहाँ पे भी वही लेवल का मिलता है, स्टाइपेंड में कोई डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे अदर एग्जाम जैसे आप की प्रिपेयर कर सकते हो, जो ये बहुत ही अच्छा पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर आप यहाँ पे तैयारी करते हो तो इसमें आप अदर एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर पाओगे अगर आप यहाँ से एमटेक करोगे, क्योंकि यहाँ पे वर्कलोड बहुत कम रहता है, आपके पास इतना प्रेशर नहीं रहेगा और आप अगर डेडिकेटेड स्टूडेंट हो तो वापस आप अटेम्प्ट दे सकते हो GATE का, और इस स्टाइपेंड से आपका खर्चा भी निकल जाएगा और आप इजीली मैनेज कर सकते हो। ये उन बच्चों के लिए ऑप्शन है जिनका ड्रॉप ज़्यादा हो चुका है कि सर मेरे फोर ड्रॉप हो गए, फाइव ड्रॉप हो गए, थ्री ड्रॉप भी इवन हो गए, तो आप इसमें जा सकते हो। तीन बार आपने मतलब GATE लिख दिया है, ठीक है। लेकिन जो बच्चे सर मैंने तो पहली बार ही लिखा है या दूसरी बार ही लिखा है, उस केस में आपको इस ऑप्शन में नहीं जाना है। अगर आप तीस से चालीस की रेंज में हो तो आपको एक बार पूरा दम लगा के रिट्राई करना है, अगली बार डेफिनेटली आपके मार्क्स इंक्रीज होंगे, क्योंकि हो सकता है इस बार आपने कोई ना कोई मिस्टेक करी है। अगर आप GATE के साथ साथ पर अब आपको क्या करना है, बाकी जितने भी एग्जाम आ रहे हैं वो भी आपको फाइट करना है, ठीक है। बीच में जितने एग्जाम आए सारे फाइट करो और बाकी GATE आपको दो हज़ार चौबीस वापस लिखना है, ठीक है। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें गाइस, अगर आपके चालीस से पचास मार्क्स आ रहे हैं तो इस, इस पर्टिकुलर रेंज में आपको स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज तो मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ एन आई टीज़ के ऑप्शन भी आपके आ जाएंगे। जैसे आप देखोगे एन आई टी श्रीनगर है और भी ऐसे एन आई टीज़ है, मैं डिटेल वीडियो लेके आऊँगा, डोंट वरी. आपके स्कोर के हिसाब से आपको क्या मिलेगा ये वीडियो भी आपको मिलेगा। तो उनमें आपके पास एन आई टी के ऑप्शन हो सकते हैं, एन आई टी में जा सकते हो आप, लोअर लेवल की एन आई टी में जा सकते हो, और उसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस में भी आप जा सकते हो। और इवन अगर आपकी कैटेगरी इस रेंज में कैटेगरी एस सी एस टी है तो आप इस कैटेगरी में किसी लो लेवल के आईआईटी में भी जा सकते हो, जो न्यू आईआईटी है। लो लेवल आईआईटी मतलब जो बिल्कुल फ्रेश आईआईटी अभी बना है, उसमें भी आप जा सकते हो। ट्वेल्व थाउजेंड फोर हंड्रेड का आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, स्टाइपेंड मिलने वाला है। यहाँ पे भी आप क्या कर सकते हो, कॉम्पिटिशन एग्जाम की preparation कर सकते हो। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो यहाँ पे जाते हैं और उसके बाद कोई बड़ा एग्जाम निकाल लेते हैं, तो आप लोगों के पास ये ऑप्शन है। अगर आपने दो, दो तीन से ज़्यादा तीन से ज़्यादा बार GATE लिख दिया है और आपका ड्रॉप ज़्यादा हो गया, दो साल से ज़्यादा का ड्रॉप हो गया है, उस केस में आपको ऐसा एम टेक ज्वाइन कर लेना चाहिए और साथ में तैयारी भी करते रहना चाहिए। तो उससे क्या होगा कि आपका ड्रॉप भी जस्टिफाई हो जाएगा। अगर आप कहीं पे भी जाते हो, इंटरव्यू देते हो, तो उस केस में आपके पास आंसर रहेगा कि सर मैंने आपने ड्रॉप क्यों लिया था, ठीक है। उसके बाद आपके पास पचास से साठ वाले जो बच्चे हैं, पचास से साठ वाले बच्चों के पास आपके पास N I T, top N I T, top branches के ऑप्शन होंगे आई I T, अगर आप एन आई टी के अंदर जाते हो। जैसे मिड वाले एन आई टी के बारे में अगर हम बात करें, एन आई टी कुरुक्षेत्र हो गया, और भी बहुत सारे एन आई टीज़ हैं जिनके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। उन सब ब्रांचों में जाके आप अच्छी ब्रांच जैसे कोर ब्रांच में जाके आप कर सकते हो इन एन आई टीज़ के अंदर।
न्यू आईआईटीज़ के अंदर भी आपके पास कोर्स इस इस पर्टिकुलर रैंक में आपके पास ऑप्शन रहेंगे। आप आईआईटी धनबाद चले जाओ, आईआईटी मंडी चले जाओ, ठीक है, आईआईटी गांधीनगर चले जाओ, बहुत सारे ऐसे आईआईटीज़ हैं जिनमें आपके पास ऑप्शन आ जाएंगे इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर। अब कई बच्चे बोलेंगे सर Marks से मिलता है या स्कोर से मिलता है? मिलता है स्कोर से है, लेकिन अगर आप 50 से 60 के अंदर आ रहे हो मतलब आपका स्कोर 600 से 700 के बीच में होगा, तो आप स्कोर लगभग जो होता है वो इस रेंज में चलता है, तो आप दोनों में से किसी भी डाटा को देख सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखो गाइस कि अगर आप चाहते हो कि मुझे सर यहाँ से मेरे को अब GATE की तैयारी नहीं करना है, कोई कंपटीशन एग्जाम की तैयारी नहीं करना है, तो इस ऑप्शन में अगर आप आते हो तो उस केस में आपके पास चांसेस रहेंगे कि आप उस आईआईटी में Placement भी लग, लगा लो, बस उसके लिए आपको Placement के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वर्कलोड जो होता है वो लेज होता है, डेफिनेटली आप कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी भी कर सकते हो। अगर आप टॉप आईआईटी में जाते हो, आईआईएससी में जाते हो, वहाँ वर्कलोड ज़्यादा होता है, बाकी केसेज में वर्कलोड आपके पास लिमिटेड होता है, ठीक है। ये वाला ऑप्शन भी आपके पास अच्छा है। अब जो बच्चे 60 से 70 Marks के अंदर आते हैं, ये बच्चे भी GATE दोबारा दे सकते हैं, क्योंकि अगले साल इन्हीं में से कोई ना कोई टॉपर बनेगा, क्योंकि इस रेंज में अगर आप आ गए हो तो आपको थोड़ी सी और मेहनत करनी है, जो गलतियाँ आपने करी है वो नहीं करनी है, उनको दोहराना नहीं है, डेफिनेटली आपके पास अच्छा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे अगर आप 60 70 आते हो तो आपके पास M take, even M S के ऑप्शन होंगे आईआईटी के, और इवन आईआईएससी का भी कॉल आ जाता है इस रेंज में। कई सारी ब्रांचेज होती है आईआईएससी की, जो मैं पूरा डिटेल में डिस्कस करूंगा कि हर आईआईटी में क्या क्या आपके पास ब्रांच है, आईआईएससी में क्या ब्रांच है। अभी आपको बस एक, एक दो दिन से ही आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगे, एक प्लेलिस्ट भी बनवा दूंगा सेम इस चैनल पर पोस्ट GATE गाइडेंस, तो उसमें सारी चीज़ें आपको मिलेगी। यहाँ पे अगर आप देखोगे twelve thousand four hundred per month आपको एम टेक का Placement मिलने वाला है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे डिसेंट जॉब आपको मिल सकती है, बहुत अच्छी खासी जॉब मिलेगी अगर आप इस, इस ऑप्शन में जाते हो, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल कोर कंपनी आती है, यहाँ पे अच्छी अच्छी कंपनी आपको आती है। बस आपको मेहनत करनी है, अपना प्रोजेक्ट अच्छा करना है, थीसिस अच्छी करनी है, और कुछ आपको स्किल्स सीखनी होगी, उस स्किल के बेस पे आप अच्छा खासा Placement भी यहाँ पे ले सकते हो। 15 लाख के आसपास का Placement कई बच्चों का लगता है, ठीक है। यहाँ पे आप अगर देखो तो PSU, बार्क और इसरो के भी आपके पास कॉल आ जाएंगे। इस रेंज में हो तो जैसे बार्क आपको कॉल कर सकता है, इसरो में आपके पास कॉल आ सकता है, डीआरडीओ का रिटर्न आप दे सकते हो। कुछ कुछ PSU, जैसे अगर आपकी कैटेगरी एससी एसटी ओबीसी में है तो कुछ कुछ PSU के कॉल भी आ जाएंगे। और इस बार जो बड़ा नंबर आया है तो कुछ जनरल वाले बच्चों के पास भी कॉल आ जाएंगे अगर आप इस रेंज में आते हो, ठीक है। इसके बाद 70 टू 80 वाले जो बच्चे हैं डेफिनेटली उनके पास एम टेक एम एस का ऑप्शन तो होता ही है। आईआईटीज में, आईआईसीज के टॉप कोर्सेज में होता है, आप टॉप कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो, थर्मल ज्वाइन कर लो, प्रोडक्शन, आप अगर इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल के बच्चे हो, वी एल एस I में जाना चाहते हो, सिविल के बच्चे हो, ट्रांसपोर्टेशन में जाना चाहते हो, Computer Science के बच्चे हो, Computer Science में एम टेक करना चाहते हो, आपके पास कोर ब्रांचेज में जाने के ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है। अगर यहाँ पे आप, आप देखोगे तो P S U, D R D O, ISRO, BARC, ये सारे के सारे जो ऑप्शन है इसमें भी आपके पास अच्छे खासे ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पे अगर आप देखोगे डिसेंट जॉब मिल सकती है, अच्छा खासा Placement ले सकते हो।
इस रेंज में मैं बता दूं, आईआईटी गुवाहाटी में एक लड़का था जो Computer Science से इसी रेंज में GATE का उसका इसी रेंज में मार्क्स थे, आईआईटी गुवाहाटी में उसने गया और उसका दो करोड़ का पैकेज लगा है। तो कई सारे बच्चे इस रेंज में आते हैं, आईआईटी में जाते हैं, स्किल्स गेन करते हैं, अपने कोडिंग वोडिंग बहुत सारी चीज़ें इंप्रूव करते हैं और वहाँ से तीस चालीस लाख का प्लेसमेंट भी ले जाते हैं। एवरेज प्लेसमेंट में भी आपका पंद्रह सोलह लाख हो, लेकिन कुछ बच्चे जो अच्छे करते हैं वो तीस लाख के प्लस भी प्लेसमेंट खींच लेते हैं, एम टेक वाले बच्चे भी इवन। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ट्वेल्व थाउजेंड फोर हंड्रेड का पर मंथ का स्टाइपेंड आपको मिलेगा। आप निटी बॉम्बे से पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर सकते हो। निटी बॉम्बे का कॉल आपको पिछले वाले gate score में भी आ जाएगा अगर आपकी कैटेगरी ओबीसी वगैरह है। बाकी आपको वहाँ पे जीडी फाइट करना पड़ेगा, तो उसके लिए निटी बॉम्बे का वीडियो जो आए वो आप लोग फॉलो कर लेना। यहाँ पे अगर आप देखोगे गाइस एट्टी प्लस मार्क्स वाले, तो एट्टी वाले, एट्टी प्लस मार्क्स वाले ऐसे हैं जिनके पास सबका रिश्ता आता है। ऐसा समझ लो कि ये वो वाला दूल्हा है जिसके पास सारे रिश्ते आते हैं। इवन यहाँ पे आपके पास ये ऑप्शन नहीं होंगे, यहाँ पे अगर आप देखोगे ये ऑप्शन नहीं होंगे कि आईआईटी, एनआईटी, PSU, इवन आप शादी करोगे तो उसमें भी सारे ऑप्शन आपके पास अवेलेबल रहेंगे, आपके पास मल्टीपल ऑप्शन होंगे। अब आप वो दूल्हे हो जिसको चूज़ करना है कि आपके लिए क्या बेस्ट हो सकता है। तो इस रेंज में ऑलमोस्ट जितने भी ऑप्शन GATE से हो सकते हैं सारे के सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। चाहे आप आईआईटी में जाना चाहते हो, टॉप आईआईटी में, चाहे आप आईआईएससी में जाना चाहते हो, चाहे आप PSU में जाना चाहते हो। अब आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपके लिए क्या बेस्ट हो सकता है। आपका nine hundred plus GATE score है तो मतलब अगर आप रिसर्च में इंटरेस्टेड हो कि सर मुझे रिसर्च में जाना है, मुझे एक्सप्लोर करना है और ज़्यादा साइंस को, मैं के इंजीनियरिंग को, तो आप आईआईएससी में चले जाओ। अगर आपको सर मैनेजमेंट में बहुत इंटरेस्ट है आप निटी में चले जाओ। अगर सर मुझे तो एमटेक में इंटरेस्ट है, ठीक है, कोर इंडस्ट्रीज़ में काम करना है, कोडिंग करना है, उस केस में आप प्राइवेट सेक्टर, कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करना है, आप टॉप आईआईटी में चले जाओ। उसके बाद अगर आप देखोगे कि सर मुझे तो सर क्या करना है, P S, PSU की जॉब करनी है, तो PSU में चले जाओ। आपके पास सारे ऑप्शन है। सर मुझे कौन से PSU में अप्लाई करना चाहिए इस स्कोर पे, तो उसके लिए डेफिनेटली गाइस पूरा सीरीज़ आने वाला है आप लोगों के लिए। हर एक पर्टिकुलर स्कोर के ऊपर आपके पास क्या बेस्ट ऑप्शन होगा वो पूरा सीरीज़ है, जिसमें मैं हर एक इंडिविजुअल आईआईटी को लेके आऊँगा। उस आईआईटी में कौन सी ब्रांच में कितना स्कोर आपको रिक्वायर्ड है, क्या उसकी फ़ीस लगेगी, क्या हॉस्टल फीस लगेगा, हर एक चीज़ का सॉल्यूशन आपको मिलेगा। तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे इन्फॉर्मेशन किंग, क्योंकि गाइज आप सबको पता है कि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये बहुत ही ज़्यादा रिसर्च के साथ आप लोगों के लिए मैं लेके आता हूँ। हर एक चीज़ यहाँ पे अगर आप देखोगे कि आपके, आपको ये ट्वेंटी थर्टी मिनट की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए पीछे जो है वो ऑलमोस्ट सेवन एट आवर्स की मेहनत होती है, जिसमें हर एक आईआईटी को एनालाइज करना, आपके लिए बेस्ट ऑप्शन ढूंढना। तो डेफिनेटली आपका प्यार जो है वो टीम के साथ बना रहना चाहिए, GATE Wallah प्लेटफॉर्म के साथ बना रहना चाहिए। और गाइज आपका स्कोर क्या है मुझे सब बच्चों से जानना है। आप कमेंट सेक्शन में क्या करेंगे, आपके जितने भी मार्क्स आए हैं, जितना भी स्कोर आया है, आपकी ब्रांच क्या है, आपकी कैटेगरी क्या है और आपका नाम क्या है, वो कमेंट सेक्शन में डाल देंगे, जिससे मैं आपको जब भी मुझे टाइम मिले मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा कि आपके लिए क्या बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं, ठीक है। और इस चैनल पर एक प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी, पोस्ट GATE गाइडेंस 2023, उस प्लेलिस्ट को आप फॉलो कर सकते हो, उसमें सारे वीडियोज़ रहेंगे जैसे ही कोई आईआईटी का ऑफिशियली फॉर्म भरना स्टार्ट होगा मैं आपको अपडेट दूंगा, उसको भरना कैसे वो बताऊंगा, और उसके अलावा उसका इंटरव्यू अगर होते हैं तो उसकी तैयारी कैसे करनी है, हर एक चीज़ का सोल्यूशन आपको यहाँ पे मिलने वाला है। सो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे। Thank you so much and take care.